नमस्कार, मैं हूँ राशिका बजाज और आप देख रहे हैं GN BHARAT. अखिल भारतीय भोजपुरी मगही मैथिली अंगिका मंच के अध्यक्ष हमारे साथ मौजूद हैं कैलाश यादव जी। सर, GN BHARAT में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
अ, मेरा सबसे पहला सवाल है कि 26 मार्च को जो आप बैठक आयोजित किए हैं वो किस मुद्दे पर है?
26 मार्च को सेक्टर टू एच का सुप्रसिद्ध स्थान है पंचमुखी हनुमान मंदिर, उसी के खुला धर्मशाला एक है, शेड बना हुआ है, तो वहीं पर हम लोग एक सार्वजनिक बैठक करने जा रहे हैं। लोगों का कहना था कि एक सार्वजनिक बैठक हो, जो हम लोग का छः तारीख को जो झारखंड बंद किया गया था, भाषा भोजपुरी मगही मैथिली अंगिका भाषा को लागू करने को लेकर, और सरकार ने जो बोकारो और धनबाद से भोजपुरी मगही को हटा दिया था, तो उसके निर्णय के खिलाफ में हम लोग ने ऐतिहासिक झारखंड बंद का कॉल किया था और सफल बंद रहा हम लोग का। जो समाज में संदेश देना था, जो सरकार को प्रशासन को जो आवाज़ देना था और बताया गया, और हम लोग ने एक मैसेज देने का काम किया और उसमें हम लोग लगभग सफल हुए। उसके बाद हम लोग तय किया था कि विधानसभा का सत्र जो 25 तारीख तक चल रहा है, उस सत्र का हम लोग इंतज़ार करेंगे कि सत्र के दौरान सरकार का इस पर क्या निर्णय होता है। उसके बाद फिर हम लोग अपना अगला पत्ता खोलेंगे और अपना कार्यक्रम करें। चूँकि ये तो लंबी लड़ाई है और हमारा चरणबद्ध आंदोलन करने का प्रस्तावित कार्यक्रम है। हम लोग ने निर्णय लिया था कि पूरे राज्य में प्रतिकार सभा करेंगे। भोजपुरी मगही मैथिली अंगिका भाषा को शामिल नहीं किया गया और हटा दिया गया, शामिल करने को लेकर भी और हटाने को लेकर भी। तो शामिल करने के लिए मांग करेंगे और हटाने के खिलाफ में प्रतिकार करेंगे, मतलब विरोध करेंगे। इसको लेकर हम लोग कटिबद्ध है। हमारा जो अखिल भारतीय भोजपुरी मगही मैथिली अंगिका मंच है, इनके सदस्यों के द्वारा निर्णय था और जो हमारे आंदोलन में अट्ठाईस संगठनों का जो सहयोग दिया गया, उनका सभी का एक मंच पर एक ही विचार, एक ही मांग था। तो 25 तारीख परसों समाप्त हो रहा है विधानसभा का सत्र और हम लोग 26 तारीख को एक बैठक रखे हैं और उस बैठक में आगे हमारा क्या कार्यक्रम होगा मंच का, कैसे धारदार आंदोलन होगा पूरे राज्य में, कैसे हम सरकार पर दबाव बनाएंगे और आगे और क्या-क्या रणनीति हो सकता है, और इसको सशक्त टीम बनाने के लिए नौजवानों को, युवाओं को, छात्रों को, महिलाओं को कैसे इसमें लाएंगे, वो सारे विषय पर हम लोग विचार करेंगे। काहे कि कई लोग प्रतिदिन हमको टेलीफोन करते हैं कि सर बहुत अच्छा इशू है, हम लोग नहीं जानते थे, अब हम लोग सोशल मीडिया और अखबार के माध्यम से देख रहे हैं। कुछ लोग बेसलेस डिमांड कर रहे हैं, उसके खिलाफ में प्रतिकार करने का आप निर्णय लिए तो हम लोग साथ में हैं। तो ऐसे ऐसे लोगों को हम लोग आमंत्रित किए हैं और पांचों प्रमंडल के कुछ कुछ प्रमुख प्रतिनिधियों को बुलाए हैं कि जो अपने प्रमंडल में जाएंगे तो हर प्रमंडल में चार जिला पांच जिला आता है, तो अपने अपने डिस्ट्रिक्ट में जाकर लोगों को बताने का काम करेंगे और उस जगह कार्यक्रम कराने का काम करेंगे। तभी हम लोगों का काम है कि जागरूकता अभियान के तहत लोगों को बतावे कि राज्य में हम लोग को अपमानित करने का काम किया जा रहा है, सम्मान के दृष्टि से नहीं देखा जा रहा है, बार बार बत्तीस का मामला को बोला जा रहा है, बार बार भाषा के नाम पर प्रहार किया जा रहा है। तो इससे लोगों में एक तनाव है, मानसिक तौर पर लोगों में जो है कि एक ए, जो है कि निराशाजनक जो है एक सरकार के द्वारा स्पष्टीकरण नहीं आने के चलते लोगों में काफ़ी जो है भय और निराशा का माहौल है। ये चीज़ ख़त्म होना चाहिए हमेशा के लिए। और राज्य में राज्य नया बना है तो राज्य को विकास के ओर जाना चाहिए, लोगों को जोड़ने का काम करना चाहिए, तोड़ने का काम नहीं करना चाहिए। लेकिन ये लोग जो है कि उसी रास्ते पर चल रहे हैं और अभी तक ना सरकार की तरफ से कोई स्पष्ट जवाब आया है और ना ही जो है कि विपक्ष भी हम लोग के साथ पर जो है कि या किसी के मामले में वो खुल कर नहीं आ रहा है। तो एक राजनीतिक और सामाजिक जो है ये दूरियां काफ़ी बढ़ते जा रही है। अगर ये दूरी रहेगा तो निश्चित तौर पर राज्य जो है कि एक अशांत के रास्ते पर जाएगा और सामाजिक समरसता नहीं बनेगा, बिगड़ेगा। इसको लेकर हम लोग को चिंता है। वही सारे विषय को लेकर हम लोग जो है कि छब्बीस तारीख को बैठक करने जा रहे हैं।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।